ये मैं अपने से ही बातें नहीं बना के बता रहा, 12 साल से इन प्राइवेट स्कूल्स के बच्चों को पढ़ा रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं। Education डिपार्टमेंट से आज जिस टॉपिक पर बात की जाएगी वो है primary education system in Pakistan, issues and trends। दोस्तों, किसी भी मुआशरे की तरक्की उसके तालीमी निज़ाम पर डिपेंडेंट होती है। आलमी सतह पर सिर्फ वही कौमें तरक्की करती हैं जिनके पास तालीमी अदारे मौजूद होते हैं। I repeat my words, जिनके पास तालीमी अदारे मौजूद होते हैं। नो, जिनके पास बेहतरीन तालीमी अदारे मौजूद होते हैं। महज़ तालीमी अदारों का होना ज़रूरी नहीं, उनके पास नई जिद्दत के ऐन मुताबिक हर जदीद सहूलियात और बेहतरीन स्टाफ का होना भी लाजिम है। दुनिया भर में primary Education का तकरीबन एक ही तरह का निज़ाम है। बच्चे को primary Education हर लिहाज से दी जाती है, लेकिन हर जगह पढ़ाने का तरीका अलग हो सकता है। लेकिन ये बात तय है कि बच्चे की पहली दरसगाह उसकी माँ होती है, जिसके बारे में हमारे इस्लाम में भी फरमाया गया है। उसके बाद बच्चे को दुनियावी तालीम देने के लिए किसी न किसी अदारे में भेजा जाता है। वो अदारा किसी भी शक्ल में हो सकता है, मंदिर, मस्जिद, चर्च, मदरसा, स्कूल। Pakistan में बच्चे को प्राइमरी तालीम हासिल करने के लिए या तो स्कूल भेजा जाता है या किसी मदरसे में दाखिल करवाया जाता है। यहाँ पर दो किस्म के स्कूल्स का कॉन्सेप्ट है, एक तो प्राइवेट और दूसरा गवर्नमेंट स्कूल्स। अगर दुनिया में नज़र दौड़ाई जाए तो वहाँ पर गवर्नमेंट स्कूल के अलावा प्राइवेट स्कूल का कोई कंसेप्ट नहीं। कोई भी स्कूल होगा वो गवर्नमेंट के अंडर होगा, लेकिन यहाँ पर टोटली उल्टी गंगा बह रही है। यहाँ पर जिसके पास पैसा है वो अपना स्कूल बनाकर बैठ जाता है। मेरी रिसर्च के मुताबिक जर्मनी में पाए जाने वाले जितने भी स्कूल्स हैं वो गवर्नमेंट के अंडर होते हैं। इसी तरह यूरोप के दूसरे ममालिक में, इसी तरह अमेरिका में, इसी तरह कनाडा में। और यहाँ पर जिसके पास पैसा है वो स्कूल बनाकर बैठ जाता है। लेकिन बाहर ऐसा निज़ाम नहीं है, वहाँ पर एक ही कोर्स कोड होगा, वही गरीब का बच्चा पढ़ेगा और वही अमीर का बच्चा पढ़ेगा। जहाँ Pakistan में प्राइवेट स्कूल्स बहुत ही महंगे हैं, वहाँ बहुत सारे लोकल प्राइवेट स्कूल्स कम फीस में पढ़ा रहे हैं, लेकिन नकम्मी प्राइमरी तालीम के साथ। यहाँ तक कि एक मोहल्ले में 6-6 प्राइवेट स्कूल्स बनाए जा चुके हैं। जिस बंदे के पास 3 मरले का प्लाट है वो प्राइवेट स्कूल बनाकर बैठ जाता है, कोई उसको पूछने वाला नहीं। बहुत सारे स्कूल्स तो रजिस्टर्ड भी नहीं होते। जब उन पर छापा मारने वाली टीम आती है तो स्कूल मालिकान उनको कुछ मचल के रिश्वत के देते हैं और छापा मारने वाली टीम वहां से चुप करके निकल जाती है। वहां पर हमारे बच्चों को क्या तालीम मिलेगी जहां पर स्कूल मालिकान खुद रिश्वत देकर स्कूल चला रहे हैं। मैं फिंगर टिप्स पर ऐसे स्कूल गिनवा सकता हूं जो प्राइमरी तालीम के नाम पर धंधा कर रहे हैं, लेकिन कोई उनको पूछने वाला नहीं। इन छोटे मोटे प्राइवेट स्कूल्स ने बचत के चक्करों में 10-10, 12-12 पढ़ी लड़कियां बल्कि आंटियां बच्चों को प्राइमरी तालीम देने के लिए रखी हुई हैं। अगर स्कूल्स की एसेसरीज के बारे में बात की जाए तो टूटे फूटे डेस्क पड़े हुए हैं, टूटी फूटी कुर्सियां पड़ी हुई हैं। पूरे स्कूल के बच्चों के लिए पानी पीने के लिए एक कूलर और उसके साथ जंजीर बांध कर एक गिलास रखा जाता है। पूरे स्कूल के बच्चे उसी गंदे गलीस गिलास से पानी पीते हैं। जिस स्कूल में चोरी के डर से कूलर के साथ गिलास जंजीर से बांधा जाता है, उसका तालीमी निज़ाम कैसा होगा? अगर उसी स्कूल के तालिब इल्म का यूनिफॉर्म चेक करें तो पैंट किसी और कलर की होती है और शर्ट किसी और कलर की होती है। कुछ बच्चे तो यूनिफॉर्म पहनना ही गवारा नहीं करते, घर से जो कपड़े पहने होते हैं उठ के मुंह हाथ धोया और स्कूल का बैग उठाया और चल दिए। अगर उनके शूज़ की तरफ ध्यान दिया जाए तो कुछ बच्चे सैंडल्स पहन कर आते हैं, कुछ चप्पल पहन कर आते हैं और कुछ बूट पहन कर आते हैं। यहाँ तक कि कुछ बच्चों ने जॉगर तक पहने होते हैं पैंट के नीचे। डिसिप्लिन का बिल्कुल ख्याल नहीं। एक दूसरे को माओ बहनों की गालियां देते हुए इन कानों ने सुना है उन लोकल प्राइवेट स्कूल के बच्चों को। यहाँ तक कि उन स्कूल के टीचर्स और प्रिंसिपल भी बच्चों को गालियां देकर मुखातिब करते हैं। अब आप यहां से ही अंदाजा लगा लें कि हमारे बच्चों का मेयार तालीम क्या है। स्कूल टाइमिंग के दरमियान बच्चों को टीचर बाहर से समोसे लेने भेज देती हैं। प्राइमरी स्कूल के निज़ाम का बहुत ही बुरा हशर है यहाँ पर। इसके बरक्स महंगे प्राइवेट स्कूल्स ने तालीम के नाम पर लूट मार मचा रखी है। इंतहा से ज़्यादा फीसिस और फिर उसके बाद फजूल किस्म के फंक्शंस रख देते हैं, जिसमें मैंगो डे आ गया, फिश डे आ गया, फिर वेजिटेबल्स डे आ गया, फिर चिकन डे आ गया। उसमें बच्चों को ब्लैकमेल किया जाता है कि आपने घर से ये चीज़ें लेकर आनी है और इतने पैसे लेकर आने हैं। वो बच्चे अपने माँ बाप को आके तंग करते हैं कि हमारे टीचर्स ने ऑर्डर किया है कि ये चीज़ें लेकर आनी है और इतने पैसे लेकर आने हैं। ये मैं अपने से ही बातें नहीं बना के बता रहा, 12 साल से इन प्राइवेट स्कूल्स के बच्चों को पढ़ा रहा हूँ तो मेरा तजुर्बा बोल रहा है। फिर यहाँ पर मीना बाजार के नाम पर एक फंक्शन रखा जाता है, जहाँ पर खाने पीने के लिए मुख्तलिफ किस्म की चीज़ों के स्टॉल लगाए जाते हैं। उन स्कूल्स के टीचर्स जो होते हैं वो बच्चों को ब्लैकमेल करके ऑर्डर करते हैं कि यहाँ से ही चीज़ खाने वाली खरीद कर खाओ, घर से कोई चीज़ खाने वाली या बाहर से कोई चीज़ खाने वाली स्कूल के अंदर एंटर नहीं होने देनी। हत्ता कि मैं अपनी बात बताता हूँ कि मैं जब प्राइमरी लेवल पर था तो मीना बाजार में टीचर्स ने मेरी तलाशी लेकर मुझसे पैसे निकलवाए और मुझे मजबूर किया गया कि मैं उसी स्टॉल से लेकर कोई चीज़ खाऊं जो उन्होंने लगाए हुए हैं, चाहे बच्चे का दिल कोई चीज़ खाने को करे या ना।
वहां से ही आपने चीज लेकर खानी है। जहां पर प्राइवेट स्कूल्स का ये हशर है तो वहां पर उसके बरक्स गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल्स का तो अल्लाह ही हाफिज है। जहां पर स्कूल स्टाफ तो पढ़ा लिखा भर्ती होता है लेकिन प्रॉपर पीरियड नहीं लिए जाते। सर्दियों में स्कूल स्टाफ या तो दरख्त के नीचे धूप सेक रहे होते हैं, वहां माल्टों की पार्टियां चल रही होती हैं, फिश पार्टियां चल रही होती हैं, तो गर्मियों में वहां ही आपको जूस पार्टीज देखने को मिलेंगी। वहां पर ही आपको दूध मलाइयां खाते हुए स्कूल स्टाफ मिलेंगे और बच्चे क्लास के अंदर भंगड़े डाल रहे होंगे। उनको तो पता होता है कि टीचर ने कौन सा पढ़ाने आना है। मौज मेले करो यहाँ पर, यहाँ तालीम नहीं हो रही, धंधा हो रहा है। बहुत सारे स्कूल्स उर्दू मीडियम होने के बावजूद स्कूल्स टीचर्स बच्चों के साथ ठोस पंजाबी में बात कर रहे हैं और नामुनासिब अल्फाज से बुलाते हैं, ऐसी ऐसी गालियां देते हैं कि आप अपने कानों पर हाथ रख लें। कंप्यूटर लैब तो मौजूद है लेकिन कंप्यूटर से महरूम। अगर कंप्यूटर मौजूद है तो कंप्यूटर टीचर से महरूम, अगर कंप्यूटर टीचर भी मौजूद है तो टीचर कंप्यूटर का स्पेशलिस्ट नहीं। ग्रेजुएट मास्टर लेवल पर मैंने खुद देखा है कॉलेजेस में कि कंप्यूटर के सामने आपको बिठाकर सिर्फ ये सिखाया जाता है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के ऊपर टाइपिंग कैसे करते हैं लेटर। सुबहान अल्लाह, इस जदीद दौर के अंदर मास्टर लेवल की क्लासेस को ये पढ़ाया जा रहा है। फिर इन प्राइमरी स्कूल्स के अंदर सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट का तो नाम ही मौजूद नहीं होता। एक टीचर 5 से 6 सब्जेक्ट पढ़ा रहे होते हैं और पेपर चेकिंग करने के लिए क्लास के अंदर मौजूद किसी भी लायक बच्चे को पेपर थमा दिए जाते हैं कि ये लो बेटा, घर से ये चेक करके लाना, और वो बच्चा हमेशा की तरह अपने ही नंबर सबसे ज्यादा लगा कर आता है। ये है म्यार हमारे प्राइमरी स्कूल्स का। और अगर पेपर चेकिंग टीचर के हाथों से हो गई तो वहां पर मेरिट नहीं होता, वहां पर फेवरेटिज्म होता है। जो बच्चा टीचर को पसंद है टीचर के काम वगैरह कर देता है, बाहर से खाने की चीजें ला देता है, उसी के ज्यादा नंबर लगते हैं। इन्हीं वजहों से लोग गवर्नमेंट की निस्बत प्राइमरी स्कूल की तरफ ज़्यादा अपने बच्चों को पढ़ाना मुनासिब समझते हैं, लेकिन लोकल प्राइमरी स्कूल्स का भी बेड़ा गर्क हो चुका है। यहाँ पर कोई रूल्स एंड रेगुलेशन नहीं और कोई पूछने वाला नहीं, ला कानूनियत है यहाँ पर। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आज का टॉपिक आपको बहुत अच्छा लगा होगा। दुआओं में याद रखना और अल्लाह के जिक्र का जुबान पे स्वाद रखना। अल्लाह हाफिज़।